तुम मानलू कैसे लाइफ की बड़ी लड़ाई में, छोड़ गए किरदार वो सारे अपनी ही परचाई में, नाम लिया जाएगा तेरा कुछ ऐसी अनहोनी में, अरे कल ही तो देखा था तुमको शौट लगाते धोनी में, सोन चिरया उड़ जाएगी कहां पता था हमको भी, तुम भी ऐसे तूटोगे ये कहां पता था तुमको भी, याद आओगे, हमको तुम ये कहने वाली बात नहीं, दोस्त, मगर तुम ये कर दोगे, ऐसे तो हालात नहीं, हलकी सी मुस्कान लिए हर दर्द को तौला करते थे कहां गए जो कहते थे कि चेहरे बोला करते थे और खुद से अपने हाथ किसी के जब भी छूटा करते हैं आसमान के बड़े सितारे यूँ ही तूटा करते हैं यूँ ही तूटा करते हैं सुषान सिंग राजपूत आप हमेशा हमें आद हो कि सुषान सिंग राजपूत की हत्तिया के बाद कई चीजे बाहर निकल के आई है कुछ मैंने इंटर्वीज पड़ें कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ह करके बहुत जादा परेशानते अभिशे कपूर जिन्हों ने उन्हें लांच किया उनके साथ हाल ही में फिल्म किया के दानाथ उनका कहना है कि वह समाजिक रूप से की गई अपमान और बैज़ती नहीं सेहन कर पाया तो अपने आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने ने आपको कि अंगेस्ट को इलीगल एक्शन नहीं लिए सकता क्योंकि आपका तो नाम ही नहीं लिखा मगर उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंगराले बाल है जिसको नैशनल आवर्ड मिला हुआ है साइकोटिक ह इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस्ट 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुशान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्सिस्ट ह लिखता है कि सुशान एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 फर्वरी 2019 को मुंबई मिरर लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुशान ने कांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 ऑक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुशान ने अपनी को एक्ट प्रश्चार सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गए मैं एक जर्नलिस्ट को कानून किया गया कि इसकी फिल्म को बैंक किया जाए फ्लॉप किया जाए अपो तेन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और इस समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको पे केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद वो गायव हो गये मेरी फिल्म रिलीज होई गायव हो गए तो मेरा कहने का हूए मनलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय के बुनियार पर खड़ा ह और कभी आवाज नहीं आप ये पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में ये क्यों नहीं लिखा जाता है तो ये अन्याय का फंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा आपके गले में लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां बजेगी और सीठियां बजेगी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी